नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की मुश्किलें कम होने की बजाय और भी ज्यादा बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। राहुल गांधी अब तक कई बार कोर्ट का दरवाजा खटखटा चुके हैं और एक बार फिर से कांग्रेस नेता यहां पर कोर्ट का दरवाजा खटखटाते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल आपको बता दें, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ RSS का नाम पत्रकार gauri lankesh की हत्या के मामले से जोड़ने वाले अपने बयान के खिलाफ दर्ज मानहानि की शिकायत को रद्द करने के लिए बॉम्बे हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। राहुल गांधी अपने वकील के माध्यम से बोरीवली मजिस्ट्रेट अदालत के 2019 के आदेश को चुनौती देते हुए नजर आ रहे हैं। 2017 में gauri lankesh की हत्या को भाजपा RSS की विचारधारा से जोड़ने वाली टिप्पणी करने के लिए राहुल गांधी के खिलाफ मानहानि का मामला दर्ज करवाया गया था। राहुल गांधी ने याचिका में कहा है कि उनके खिलाफ मामले को सीताराम येचुरी के खिलाफ दायर मामले के साथ जोड़कर नहीं देखा जा सकता है। दोनों ने अलग-अलग आवासों पर बयान दिए हैं, दोनों ने अलग-अलग अवसरों पर भी बयान दिए हैं। हम दोनों विपरीत विचारधारा वाले लोग हैं, दो अलग-अलग दलों से संबंधित हैं। ऐसे में संयुक्त सुनवाई से मेरे मामले पे प्रतिकूल प्रभाव पड़ता हुआ दिखाई देगा। दरअसल आपको बता दें कि न्यायमूर्ति एस वी कोटवाल ने याचिका पर सुनवाई की तारीख 5 दिसंबर तय की है। वकील धृतिमान जोशी ने 2017 में एक मजिस्ट्रेट के समक्ष राहुल गांधी, कांग्रेस नेता सोनिया गांधी और येचुरी के खिलाफ एक निजी शिकायत दर्ज कराई थी और मानहानि के लिए उनके खिलाफ कार्यवाही की मांग की थी। अब ऐसे में इसके खिलाफ चुनौती देते हुए राहुल गांधी बॉम्बे हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाते हुए नजर आ रहे हैं। उनका सीधे तौर पर कहना है कि यहाँ पर अगर सुनवाई हो तो दो अलग-अलग तरीके से हो, यहाँ पर दो लोगों को एक साथ जोड़कर सुनवाई ना हो और यहाँ पर जो आरोप लगाए जा रहे हैं वो झूठे आरोप हैं। यहाँ पर फिर से दिखाई देती है कि भारतीय जनता पार्टी जानबूझकर उन्हें फंसाने की कोशिश कर रही है।